हेलो दोस्तों कैसे हो तो सुन्दरवन में आपका फिर से स्वागत है और यह यहाँ पर लटकना चटकना स्टार्ट हो गया है तो यह देखे सबसे जो छोटा होता है न वहीं सबसे जादा प्रेशान करता है और यह देखो कहां जो है चड़के खड़ा हुआ है यह इसको लट मतलब लटकना थोड़ा मुश्किल है चोटे बच्चे सो लटक जाते हैं क्योंकि उन्हें वजन को थोड़ा कम होता है उसके बाद प्यू प्यू को तो उठाना भारी हो रहा आपको पता है और फिर पता हिए इसकी नोटंकी एकदम चालों और धड़ाम से नीचे गीरेगी तो फिर चलता है आगे और यहां पर आप लोकेशन देख रहे होंगे ती सुन्दर ब्यूटिफूल सी सुन्दर सी लोकेशन ग्रीन ग्रीन बहुत ही मज़ा आ जाता है मतलब दिली वालों को तो रियली में मज़ा जाता है ऐसी जगा देखकर खुश हो जाता है बिल्कुल कि मतलब इसके बाद क्या होगा उसके बाद क्या होगा और देखो हम नहीं है काफी लोग है जो मतलब यहां पर घूमने के लिए आते ही हैं डेली ही आते हैं और आज तो बहुत थंडा था जिस दिन अमाई उस दिन भी लेकिन या चीका सी बीटे उसके बाद में श्रेकर थ हैं सबको बता रहें मेरे हाथ पे चोट लगी फिर उसके बाद में इसने मुझे बताया है वह भी चोट लगी तो मैं अकला दिखाओ इसको बड़ी देर में समझाया है इसको बेंडिट लगाएंगे तब जाके शान्त हुआ वरना तो बड़ा ही जादा परिशान हो यह था कि अधिरियाओं को और इनको मतलब जो पक्षी होते उनकों लाइफ बिल्कुल अपनी आखो के आश सामने से देख सकते हैं हम भी खुद पिंजरे में बंद हो गए यह देखिए मतलब और बहुत लोगे जो गूमने के लिए आते हैं तो यह जो है पिंज़जा बंद है और यह देखिए बिल्कुल हम जो अच्छे से इनको साफ तरीके से बिल्कुल देख सकते हैं हम ही पिंजरे के अंदर आ गए अब मतलब अगर देखो देखा जाए तो मतलब कैसा लगता है ना कि हम तो सिर्फ गूमने गूमने के लिए और पर्मनेंट रहना लगे तो बड़ा ही लेकिन यह चीज बहुत जादा अच्छी है कि आप मतलब इन्होंने ऐसा दिया हुआ है कि इसके अंदर पिंजरे के अंदर मतलब जाल के अंदर रस्ता बना दिया आने जाने का आप बिल्कुल देख सकते हो अच्छे से देख सकते हो यह देखिए ऊपर कितना उचाई पे जाल तो मतलब पंची जो है खुले आसमान में तो नहीं लेकिन यह कि अच्छे खासे जो है घूम सकते हैं क्योंकि ज्यादा पक्षी नहीं है थोड़े हैं लेकिन वह फ्री माइंड से होके बिल्कुल आराम से यहां पर घूम रहे हैं खेल रहे हैं और देखिए पेड़ प लेकिन तो पता है तो आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट्स करके बताएं मुझे इनका नहीं पता नाम यह ड़क है कौन सी है उसके बाद मश्रूम के नीचे खड़े हो गए फोटो शूट की है यहां पर बड़ा आप जो है एंडिंग का टाइम चल रहा है तो बस अब च मुझे से बात खतम होगी और यह स्टार्ट हो जाएगा बस ऐसा है तो खेलना जो है बड़ा इसको अच्छा लगता है और यह मतलब बड़ाई ज्यादा बड़ा तीनों बच्चों ने वाके में बड़ा इंजॉय किया है यहां पर इसके बाद में यह पुरानी सी टूटी स पुरानी जमाने का घर दिखाया होगा और यहां पर मतलब घूमते हैं हमें काफी जाधा टाइम भी हो गया ठंड भी हो गया भूग भी लगने लगी अब तो चलते हैं घर की तरफ और क्या तो यहां पर आए यह स्टार्टिक में जो आपने ज़र्णा देखा होगा तो हम अब उदर से ही हम आ रहे हैं क्योंकि हमने इधर से कम देखा था क्योंकि फोड़ी रोष्णी फोड़ी तेज हो गई है तो अब वापस आ गई है इधर की तरफ जांसे बने स्टार्ट किया था तो यह जड़ ना है यहां पर फोटो शूट करवाया आया वर ठंड़ा जया लग रहा तो यहां पर बैठी गई थकी गए थे हम तो काफी जादा तो यह को बोल रहे थे हम की गूफा का यह यह भी बिचार चुप चाप बैड़ थक गए थे नहीं तो मतलब सब भी थक गए थे इतना टाइम चलते चलते हैं फिर उसके बाद में गूफा वगयरा यह चोटी सी गूफा इसा पता नहीं किस चीज के लिए बना रखी थी यह नहीं पता तो यहां पर फोटो वगयरा काफी सारा खिचवा है और यह देखे यह गूफा जो है किसी ची लाइटिंग भी नो ने मतलब जला दिया उस ताम सुबह इतनी नहीं दिया बाद हर चीज बिल्कुल इतना से आप देख सकते हो यह देखिए अब रोशनी भी काफी सारी हो गई है तो यह बिल्कुल अच्छे से दिखाई देगा तो यह परतन है और यह इनकी योग मुद् आपने ब्लॉग की नहीं अपने इस टूर की इंडिंग करते हैं और यहा पर पहुचते हैंfeld मिलती है तो अपनी मस्ती चलती रहती एंसàng और यह सब जगह सब से थाप से क्यों प्ता चलता है। मश्क lot तो उसके बाद हम चलते हैं बाहर की तरफ और यहां पर थोड़ी देर रेस्ट करने लगा है थोड़ी दर बैठें पीछे पेड़ लगाया हुआ अस्ट पता नहीं क्या नाम है इसका पता नहीं पर पूछा कि कहा चोट लेगा फिर से इसने हाथ दिखाया कि हां मेरे हाथ मतल अगर आप मेरी वीडियो देखकर आसपास हो या कभी इदर की तरफ आते हो हरद्वार की तरफ आते हो तो आप रेली में एक बार जरूर आओगे यहां देखने के लिए क्योंकि यहां पर और चीज का उत्राखन का पूरा टोटल नजारा सिर्फ एक जगा पर मिल जाएगा और बाकी आपको बच्चे को भी दिखाना चाहिए कि हाँ योगी भी ऐसी चीज होती है अब मेरे बच्चे काफी चीज समझ चुके है इस चीज को यह देखे सी कभूतर जैसी गर्दन कैसे करता है यह मतब बाके में बड़ा नौटंग ही है तो उसके बाद हम जो है चलते ह पर निकाल के इधर आए और इतना अच्छा जो है इन्होंने यहां पर लोकेशन बनाई हुए वाके में बड़ा अच्छा है फिर उसके बाद में चलते है थोड़ा सा और आगे और यहां पर बाहर जाने का रस्ता है और थोड़ा यह हमारा मीस हो गया था जब हम बापास मत पाए कि मौसम जो ऐसा ही ता बादल वाला था बिल्कुल और लेट भी हो गया था लेकिन यह बिल्कुल ग्रीन और इतनी साफ सुंदर लग रही थी ना कि बिना इनको हाथ लगाए वे रहा नहीं जालता है इतनी मकमल ऐसा लग तो मतलब सब्स कर रहे हो इतना जादा अच् सब्सक्राइब करते हैं तो फिर लास में हमारा चला फोटो शूट और मतलब आप चलते हैं घर की तरफ चलने की तैयारी करते हैं बहुत देर होगे अब भर भी चलना है और क्या यहां पर बच्चे भी और सब लोग आते हैं यह देखिए बस जो आप देख रहे हैं पूरी रिसर्च के लिए आई है पर दिल्ली से यह आई है और आप भी नहीं खाना था भूप तो लगी थी फिर उसके बाद चलते हैं यह आ गया किस्टर वर्ड जो की रास्ते हम पड़ता है अगर आप लोग तो काफी जानते होंगे कि हरदवार की तरफ जाते हैं तो किस्टर व थी तो आपको जो है आज का व्लोग पसंद आया होगा थोड़ा सा भी पसंद आता है तो फ्लीज मुझे लाइक कर दिया चरो कि आपको जो खूमना पसंद हैा च्रतर और तो वीडियो का करते हैं बाइबाए